अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। और मैं आज बना रही हूँ macaroni.
cheese
पानी में मैंने जो है नमक और ऑयल डाल के रखा हुआ है। जब मैक्रोनी अच्छी तरह से गल जाएंगे तो मैं उसको निथार के जो है ऊपर से ठंडा पानी डालूँगी ताकि वो आपस में जो है वो चिपके नहीं। कढ़ाई में जो है ऑयल डाल लेंगे। ऑयल थोड़ा सा जो है वो कम ही डालना है क्योंकि मैक्रोनी में ज़्यादा ऑयल अच्छा नहीं लगता। साथ में ही यहाँ पे लहसुन चॉप किया हुआ डाल देंगे। लहसुन को जो है वो अच्छी तरह से सोते कर लेना है। उसके बाद चिकन क्यूब्स डालेंगे। इनका भी जब कलर चेंज हो जाएगा तो तमाम सॉसेस डाल देनी है, जिसमें सिरका, चिली सॉस और उसमें केचप है। साथ में ही मसाले डाल देंगे, जिसमें है नमक, मिर्चें, हल्दी, सफ़ेद ज़ीरा, सूखा धनिया और कलौंजी है, गरम मसाला है। तो इन सब चीज़ों को डाल के जो है वो अच्छी तरह से हम भून लेंगे चिकन को। चिकन की भुनाई करने के बाद इसमें सब्ज़ियाँ डाल देंगे, जिसमें है मटर, गाजर और शिमला मिर्चें। और उसके बाद भी इसको अच्छी तरह से गलाने के बाद जो है वो दूसरी सब्ज़ियाँ डाल देनी है जो कि जल्दी गल जाती हैं। इसमें है बंद गोभी, शिमला मिर्च और हरी प्याज। तो साथ में ही मैकरोनी डाल देंगे और फिर इसको पका लेंगे अच्छी तरह से। तो चले जी, यहाँ पे जो मैकरोनी तैयार हो गई थी उसको मैं एक पैन में डाल लूँगी नॉन स्टिक। इसको अच्छी तरह से फैला लेना है ताकि ऊपर चीज़ डाल के जो है इसको ओवन में रखना है पाँच से दस मिनट के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं डालूँगी स्लाइस चीज़। तो इसमें आप वाइट सॉस भी डाल सकते हैं, जो कि मैंने नहीं डाली क्योंकि वो बहुत ही क्रीमी हो जाता है और अच्छी नहीं लगती मुझे। तो इसके बाद जो है मोज़रेला चीज़ डालेंगे और साथ में ही जो है वो चेडर चीज़ डाल देंगे। अब ओवन में रख देते हैं पाँच से दस मिनट के लिए। मैक्रोनी जो है वो रेडी हो गई है और बिल्कुल इस तरह से लग रहा है जैसे हमने पिज़्ज़ा बनाया है। तो ये ऊपर से कलर माशाल्लाह से बहुत ही अच्छा है और आप लोग भी ऐसे ट्राई करें, बहुत ही मज़ा आता है खाने में। तो हमें बिल्कुल ऐसी फीलिंग आती है जैसे हम पिज़्ज़ा खा रहे हैं। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा रेसिपी और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर भी किया करें। और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।